Welcome Amar sir YouTube channel, इस पर आप सबों का स्वागत है। Miscellaneous word problems, arithmetic question, chapter के क्वेश्चंस। आज एक एक्सक्लूसिव क्लास होने वाला है memory based IBPS RRB PO main exam का। क्वेश्चंस ऐसे हैं जो आने वाले एग्जाम का आभास भी कराते हैं। थोड़ा मॉडरेट क्वेश्चन में कैसे अप्रोच लिया जाना चाहिए ये मायने रखता है, इसलिए इन क्वेश्चंस को आप देखिए, मजा आएगा और एग्जाम में आपको काफी फायदा पहुंचेगा। आइए, ऐप amar sir maths दिखता है, इस पर डिफरेंट पेड कोर्सेज चलते हैं। पेड कोर्सेज के लिए इंटरेस्टेड स्टूडेंट्स की सूचना के लिए ये है। जितने भी वीडियोस दिए जा रहे हैं उनका PDF Telegram channel Amar sir competitive exam और Telegram group Amar sir bank exam preparation पर लगातार दिया जा रहा है। वहां से डाउनलोड कीजिए और प्रैक्टिस कीजिए, खुद से बनाने का प्रयास कीजिए। तो चलिए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। पहला सवाल आपके सामने है मिक्सचर का। मिक्सचर का एरिया ऐसा होता है और एलिगेशन का ऐसा कि कुछ कंसाइड करते हैं, कुछ अलग होते हैं। हमेशा एलिगेशन यूज हो जाए या इजी हो ये जरूरी नहीं। पढ़ता हूं फिर पता चलेगा। A mixture contains 60 liters of pure milk. अभी तक नहीं मालूम। Map. 10 liters of milk is taken out and 25 liters of water is added to the mixture. अब लग रहा है एलिगेशन से नहीं बनाना है। Again 60% of mixture is taken out. Stop. ये प्योरली मिक्सचर का सवाल है, नॉट एलिगेशन। चलिए शुरू करते हैं, थोड़ा ढंग से लिखते हैं, स्टेप्स भी लिखते हैं, ठीक है। देखिए देखिए देखिए, टोटल टोटल मिल्क एंड पहले मिल्क है और उसके बाद जब उसको चेंज करते हैं तो वाटर से, वाटर। देखिए 60 लीटर्स प्योर मिल्क है तो 60 लीटर प्योर मिल्क है इनिशियली, लीटर रहने देते हैं, यूनिट लीटर में है, हो गया। वाटर जीरो है, टोटल 60 है, तो ये लिखने की जरूरत नहीं है। और एक स्टेप आगे बढ़ते हैं। 10 litres of milk is taken out, तो फिर 10 लीटर्स इसमें से निकालते हैं, 10 लीटर्स इसमें से निकालते हैं, ठीक है, मिल्क निकालते हैं। तो यहां भी क्या होगा, ये जो टोटल 60 है इसमें यहां भी माइनस टेन होगा, ठीक है, यहां भी माइनस टेन होगा, टोटल में भी 10 लेस होगा। And 25 litres of water is added. तो ओके, पहले तो वाटर नहीं था, तो 25 लीटर्स वाटर गया, तो यहां भी 25 इंक्रीज किया टोटल में। ये अभी का कंडीशन है। तो हम लोग इस स्टेप को नोट डाउन कर लेते हैं, उसके बाद फिर बात करेंगे आगे। ये स्टेप क्या है? 50 लीटर अभी मिल्क है, वाटर 25 लीटर है, टू इज टू वन है ना, और यहां पर क्या है, 75 लीटर है। जल्दी बताइए, ये दो काम होने पर ये स्थिति है। टोटल 75 लीटर है, 50 लीटर मिल्क है, 25 लीटर वाटर है। अब देखिए, again 60% of mixture is taken out and 40%, 40, 40 litres mixture of milk and juice is added. बहुत इंपॉर्टेंट है। 60% मिक्सचर लेंगे तो हर किसी का 60% लेस होगा, तो 40% बचेगा, वो लिखते हैं ना। कहने का मतलब ऐसे लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं कि minus sixty percent, that means forty percent, forty percent मतलब 20 लीटर बचेगा। माइनस सिक्सटी परसेंट इसका मतलब 40% यानी 10 लीटर बचेगा। Minus sixty percent that means 40% बचेगा। 40% माने 30 लीटर। किसमें? इसमें, इसमें से निकाल लिया जाता है। And 40 litres mixture of milk and juice is added. ये पोजीशन है कि बचा कितना, ये जो आया इसके बाद बचा कितना, 30 लीटर्स है जिसमें 20 लीटर मिल्क है और 10 लीटर वाटर है। एंड 40 लीटर्स, सुनिए, mixture of milk and juice is added. अब इसमें तो मिल्क वाटर नहीं है, मिल्क एंड जूस है। क्या रेशियो है पता नहीं, हाँ पता है। In the, in the mixture of milk and juice contain 60% milk यानी 40% जूस। आई कहने का मतलब यह है कि अब इसमें, इसमें 40 लीटर मिक्सचर डालते हैं, मतलब प्लस 40 लीटर डालते हैं, 30 है ना, प्लस 40, उसमें मिल्क कितना है 60%, 60% मतलब 24 लीटर प्लस 24 लीटर मिल्क, लेकिन इसके बाद जूस है, जो शुरू में नहीं था वो अभी आएगा। जूस, जूस कितना होगा? तो बाकी 40% 16 लीटर। जल्दी बताइए, ये एक्चुअल पोजीशन है। That means फिर एक बार हम लोग एक लाइन खींचते हैं कि अब कंडीशन क्या है, अब कंडीशन क्या है, ठीक है, प्लस 24 डाले थे। अब टोटल से मतलब नहीं है, इन तीन से मतलब है। ये 44 है, ये 35, देखिए पहले ये क्या था, ये 25 बचा था डाला हुआ और उसमें फिर 10 बचा था, तो 10 है, तो ये 10 है, 10 है, इससे निकालने के बाद 10 बचा था और ये 16 है। क्या पूछा है? Then find the ratio of milk, water and juice. That means की 22, that means की 5, that means की 8, यानी कि, यानी कि मिल्क, वाटर एंड जूस, इसका रेशियो आया 22:5:8। मेंस के क्वेश्चन में यही होता है। मेरे ख्याल से आप सबों को समझ में आ गया होगा। सारे स्टेप्स को मैंने लिख करके इसीलिए समझाने का प्रयास किया। आगे बढ़ें, इसका आंसर 22, 5 और 8 है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 2 पढ़ता हूं। A spends 20% of monthly income on house rent. Percentage का सवाल है, है ना। From the remaining he spends rupees R on travelling. अभी यहां तक पढ़ के आपको क्या लगता है? यहां तक पढ़ के लगता है कि अगर हम x मानते हैं तो 20% हाउस रेंट पर 80% बाकी बचा, उसमें से r निकल गया आउट ऑफ द रिमेनिंग। बड़ा पेचीदा लग रहा है, r दे दिया गया, कोई परसेंटेज वैल्यू होता, रेशियो होता। Out of the remaining the amount he saves and amount he spends on food are in the ratio three is to two. उसके बाद जो बचा थोड़ा कॉम्प्लेक्स लग रहा है, लेकिन एक बात है कि हम इसको 100x अगर मान लें, 100x, तो हम बोल सकते हैं कि 100x में 20x निकला, 80x बचा। ये एक तरीका है और ऐसे ही आगे बढ़ने का है यदि आप 2-3 लाइन पढ़ते हैं तो, और ये अच्छा तरीका है। लेकिन अगर हम थोड़ा और आगे पढ़ लेते हैं कि if the amount spent on house and rent is four, four thousand less than the amount he saves and his monthly income is rupees 25,000, बताइए तो ये बात शुरू में कह देने में क्या प्रॉब्लम था?
दोनों अप्रोच है, हंड्रेड एक्स मान के भी बना सकते हैं, वो भी अच्छा तरीका है, लेकिन ट्वेंटी फाइव थाउजेंड दे देने के बाद फिर कुछ और करने का मन नहीं है। आइए देखिए, अगर हम मान लें कि जो मंथली इनकम है, मंथली इनकम वो रुपीस ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है, तो हमें पता है कि यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट दैट मीन्स कि रुपीस फाइव थाउजेंड ये किस पर होता है? हाउस रेंट पर खर्च होता है। इसके बाद जो बचता है, इसके बाद जो बचता है मतलब ट्वेंटी परसेंट लेस होने के बाद, यानी कि ट्वेंटी थाउजेंड ये बचा। From the remaining he spends rupees R. फिर देखिए रुपीज आर खर्च होता है किस पर? ट्रैवलिंग पर। ट्रैवलिंग पर जो बचता है, इसके बाद जो फिर बचता है, माइनस आर होने पर जो बचता है वो क्या होता है? ट्वेंटी थाउजेंड माइनस आर, ये बचता है। Out of the remaining R expend करने के बाद ये वाला, the amount he saves and amount he spends on food are in the ratio three is to two respectively. फिर ये एक ऐसी जगह है जहां पर आपको सीखना है कि हम अप्रोच क्या लें। बताता हूं आपको अप्रोच क्या लेना चाहिए। सुनिए, सेविंग और फूड, यहां पर सेविंग है और फूड है, इसका रेशियो क्या है? थ्री इज टू टू। हम इसको थ्री एक्स कहें, टू एक्स कहें, तो यही ना टोटल है फाइव एक्स, यही ना टोटल है। जल्दी बताइए, ठीक है, ये यहां आया। If the amount spent on house rent, house rent, house rent यानी ये five thousand is four thousand less than the amount he saves, saves मतलब थ्री एक्स गिवन, देखिए जरा यहां से आपको मालूम हो जाता है कि गिवन कि ये जो फाइव थाउजेंड है, the amount spend on house rent is four thousand less than the saving, यानी three x minus five thousand is equal to, देखिए थ्री एक्स है और ये फोर थाउजेंड है, ठीक है, थ्री एक्स जो है वो Spend on house rent, यानी कि हाउस रेंट का मतलब 5000 is 4000 less than the amount he saves. Saving में से 4000 लेस कर दीजिए तो ये 5000 बचता है। तो थ्री एक्स नाइन थाउजेंड यानी x is equal to 3000। Clear? Direct लिख, लिख लेते हैं, ये करने की क्या जरूरत है। X का वैल्यू मालूम हो गया तो R का वैल्यू भी मालूम हो गया। देखिए देखिए देखिए, अगर हम बात करें कि 20,000 minus R is equal to five x, five into three thousand, तो इसका मतलब R is equal to ये 20,000 है, फिफ्टीन फाइव थाउजेंड, एक्स का वैल्यू 3000, आर का वैल्यू 5000। हाँ, यही तो पूछा गया था ना, find the value of R. Clear? समझ में आ रहा है? आगे बढ़े अगले क्वेश्चन की ओर। प्रोबेबिलिटी का सवाल। A bag contains 6 white ball, white balloons and 4 black balloons. 2 balloons are drawn from the bag. ये एक सिंपल क्वेश्चन है प्रोबेबिलिटी का। देखिए, white, black and total. Total white 6 है, 4 है ब्लैक और टोटल 10 है। 2 balloons are drawn from the bag. In how many ways it can be done? 2 balloons जब भी बात करते हैं तो टोटल टेन सी टू तरीके से निकाला जा सकता है। Out of which find the probability of drawing a white balloon and a black balloon. White out of 6 1 होना चाहिए as well as and four C one होना चाहिए। 6 इंटू फोर बाई लिखेंगे फाइव इंटू नाइन डायरेक्ट, लेकिन समझना है इसीलिए लिख देता हूं स्टेप, लेकिन आपको एग्जाम में लिखना है डायरेक्ट फाइव इंटू नाइन। ठीक है, क्लियर? और, और, और 3 से, दैट मीन्स कि एट बाई फिफ्टीन आंसर। ये एक सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन हर तरह के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। और ये अगला सवाल मेंसुरेशन का पढ़ता हूं। Volume of a cone is 40 centimeter cube more than that of a cuboid. अब तो उनके वेरिएबल्स के बारे में चर्चा होगी ना, वेरिएबल्स के बारे में चर्चा होगी तो हम लोग एक काम करते हैं, बना लेते हैं कोन। ठीक है, पहले कोन बनाते हैं। देखिए ये आर हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद हमें बनाना है कोन, ठीक है, एक रफली बना लिया इसको। अब जरा गौर कीजिए, रिलेशंस होंगे ना, हम जानते हैं कि ये एच होता है, ये आर होता है, ये एल होता है, इसको बोलें तो ये बी होता है और ये हाइट एच होता है, ठीक है, ये नाम है उसका। इसके बाद पढ़ूंगा क्योंकि दोनों के वॉल्यूम का कंपैरिजन है तो फिर साइड्स जो अननोन होते हैं उनका यूज होना ही होना है, तो पहले ही तैयार हो जाते हैं ना उसके लिए। Radius and height of the cone are, चलिए अच्छी बात है, ये दिया है seven C M and twelve C M, ठीक है। If the height of the cuboid is equal to the height of the cone, length of the cuboid is equal to height of the cone, height मतलब 12, ये एल तो मालूम होगी, and breadth and height of the cuboid are h, this is h and h minus 2। देखिए लिखना कितना जरूरी था, सारी चीजें पता है। Then find the breadth of the cuboid, आपको बी निकालना है। अगर एच का वैल्यू निकालेंगे तो फिर बता देंगे कि ब्रेड्थ भी क्या है। चलिए सबसे पहले ये जो है मोर है कोन, तो one by three pi r square into h minus उससे इतना ज्यादा है। इसका वैल्यू क्या है? इसका वैल्यू है ट्वेल्व इंटू, देखिए यहां लिखिए या वहां लिखिए, ठीक है, तो twelve into h into h minus two is equal to forty, ये दिया हुआ। चलिए इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं। सेवन कैंसिल थ्री से फोर टाइम्स हुआ, ठीक, तो हम क्या लिख सकते हैं, और भी चीजें हैं। ये होने के बाद ओवरऑल कॉमन लेकर के भी कैंसिल कर सकते हैं। फोर है ना, फोर, फोर से भी कैंसिल कर सकते हैं ऐसे कि फोर, फोर और फोर, ऐसे भी कर सकते हैं, इससे थोड़ा इजी हो जाएगा। इसका मतलब क्या निकला, इसका मतलब क्या निकला, गौर कीजिए, यहीं पर है three H, three H square और उधर भेज देते हैं माइनस, ठीक है, थ्री एच स्क्वायर माइनस है प्लस, प्लस है तो माइनस सिक्स एच, क्लियर। इसको उधर भेज दिया तो ये माइनस प्लस होके प्लस माइनस हो गया, और टेन को इधर लाए तो टेन लेस होगा, किसमें होगा ये लेस, लेस होगा यहां पर seven into two, fourteen into eleven, one fifty four minus ten यानी वन फोर्टी फोर, ठीक है। थ्री से भी कैंसिल कर देते हैं, H square minus two H, ठीक है, minus is equal to zero. ऐसा कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं, बताता हूं नहीं करेंगे तो क्या होगा। एट एंड सिक्स हुआ ना, एट एंड सिक्स हुआ ना, एट इंटू सिक्स एट सिक्स, इसका मतलब क्या हुआ, h is equal to eight और माइनस सिक्स, तो h का वैल्यू एट, h का वैल्यू एट। और यही पूछा भी था, breadth of the cuboid, breadth is equal to B, ठीक है। और जो भी यूनिट हो, सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर में हुआ, b is equal to eight C M. देखिए मैं ये कहना चाह रहा था, फैक्टराइज आप कर सकते हैं। जैसे हमारा क्या निकला था, three h into h minus two था ना, three h into h minus two is equal to, ये जो निकला था, ठीक है, वन फोर्टी फोर, वन फोर्टी फोर, इसको भी कैंसिल कीजिए थ्री से। अब हम इसको लिख सकते हैं कि नहीं, is equal to eight into six, comparing तो h is equal to eight और h minus two is equal to दूसरा वाला फैक्ट सिक्स, एक ही बात है। आप ऐसे कर सकते हैं। जर, जल्दी बताइए ये होगा कि नहीं, ये जो हमने पहले निकाला था, बोलिए क्लियर, ठीक है। कैसा रहा आज का सेशन? लगातार मॉर्निंग में प्री के लिए और इवनिंग में मेंस के लिए वीडियोस दिए जा रहे हैं। मेरी कोशिश है कि एक और वीडियो दिया जाए, क्योंकि मेंस के जो एग्जाम हैं वो rrb po mains, RRB clerk mains और अब IBPS clerk mains, ये तीनों होने हैं। तो इन तीन में कम से कम रोज चेंज करके दो के memory based questions दिए जाएं, ऐसे क्वेश्चंस जिनके आने की संभावना है। और शुरू में अभी सुबह में IBPS PO के लिए लगातार क्वेश्चंस मैं दूंगा। मैंने पूरा माइंड सेट कर लिया है कि आपको क्या और कैसे देना है। अलग प्लेलिस्ट बना हुआ है, उसमें जा करके सबों को देखिए। ये सेवनटीन्थ वीडियो है मेन का, और प्री का थर्टी फर्स्ट वीडियो है, न्यूज सीरीज चालू हुई है, उसमें उस प्लेलिस्ट में है। Okay, all the best.